गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Mohan sir lecture 01। देखिए फ्रेंड, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी चैनल पर आपको tgt pgt mathematics के वो इम्पोर्टेंट सम जो कहीं ना कहीं आपसे एग्जाम में पूछ लिए गए हैं बिल्कुल ईजी वे से विद कॉन्सेप्ट प्रोवाइड किए जाएंगे। देखिए, हमने जो youth competition time book का चैप्टर स्टार्ट कर रखा था matrix एंड determinant, उसका क्वेश्चन नंबर 1351 करेंगे। देखिए क्या कहता है, ये कहता है आपने इस matrix का इनवर्स फाइंड आउट करना है। बिल्कुल सिंपल है। सबसे पहले आपने जो गिवन matrix है उसको ए matrix के इक्वल मान लीजिए, ठीक है। अब आपको पता है आपने ए इनवर्स फाइंड आउट करना है। ए इनवर्स का फॉर्मूला क्या होता है, adjoint of A over A की मोड वैल्यू, ठीक है। अब टू बाय टू ऑर्डर की matrix है, इसका आपने इनवर्स फाइंड आउट करना है। तो पहले तो एडजॉइंट फाइंड आउट करेंगे। एडजॉइंट फाइंड आउट करने का है ना, टू बाय टू ऑर्डर की matrix का एक ट्रिक होता है डायरेक्ट। कैसे, ये कोस थीटा है और ये कोस थीटा है, इन दोनों को रिप्लेस कर दीजिए, नीचे वाले को ऊपर लिख दीजिए। चूंकि दोनों के दोनों सेम है इसलिए कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। और जो ये, ये वाला डायगोनल है इसके साइन चेंज कर देना है आपने। ये साइन थीटा किसका है, प्लस का है तो ये माइनस का हो जाएगा, और ये साइन थीटा किसका, माइनस का है तो ये प्लस का हो जाएगा। ये डायरेक्ट इसका एडजॉइंट आ गया, ठीक है। अब मोड वैल्यू निकालते हैं, ए की मोड वैल्यू निकालते हैं, वो भी बिल्कुल सिंपल है। क्या कैसे करना है, आपने मल्टीप्लाई कर देनी है कोस स्क्वायर थीटा और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, और cos square theta according to tenth class result one के इक्वल होता है। फॉर्मूले में पुट कर दीजिए, क्योंकि आपको इनवर्स फाइंड आउट करना है। Adjoint of A over A का determinant, तो सिंपल एडजॉइंट तो हमने निकाल लिया, क्या है आपका cos theta minus sine theta minus sine theta, और ये हो जाएगा आपका कोस थीटा। दोनों देखो क्या था, जब इंटरचेंज किए, इनके साइन चेंज किए, माइनस का था ये प्लस का था तो माइनस, ये प्लस का हो जाएगा, ठीक है, इसमें चेंज हो जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा, और मोड वन बाई वन। अब देखिए ये आंसर कहाँ मैच करता है, cos theta minus sine theta, sine theta cos theta, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ से आपका जो है करेक्ट आंसर हो जाता है। I think so friend ये सम आपको बिल्कुल अच्छे वे से समझ में आ गया होगा। इस सम का जो है ऑप्शन ए आपका जो है करेक्ट आंसर है। आप इसका सॉल्यूशन भी देख लीजिए किस वे से, पहले माइनर निकाले हैं फिर कोफैक्टर निकाले हैं, आफ्टर then ये किया है। But two by two order की matrix को आप डायरेक्ट जो है सोल्व कर सकते हैं। अब देखिए इस सम में क्या था, ए और बी की मल्टीप्लाई करनी थी। ए कितने ऑर्डर की है आपकी, टू बाई टू ऑर्डर की Matrix है। बी कितने ऑर्डर की है आपकी, टू बाई वन ऑर्डर की है। तो ये तो टू बाई टू हो गया ये, यानी कि जो Matrix आएगी रिजल्ट में वो टू बाई वन, यानी कि नंबर ऑफ रो दो होंगी बट कॉलम एक होगा। आप आंसर में देख सकते हैं इसमें भी दो टू बाई वन की है, ये भी टू बाई वन की है, ये भी, ये भी, इससे तो कोई फर्क नहीं पड़ा। अब लास्ट में मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, कैसे, इसकी पहले इसके साथ करेंगे तो जीरो की वन के साथ करेंगे जीरो, वन की टू के साथ करेंगे टू, अपॉन इस चीज़ के साथ करेंगे वन प्लस दो दूना चार, तो ये दो बटा पाँच हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ से आपका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। आई थिंक सो फ्रेंड ये सम आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। देखिए ये सम क्या कहता है, ये भी बिल्कुल इजी टाइप का सम है। If omega is a cube root of unity, जब कभी आपको ओमेगा के अंदर Matrix या determinant गिवन हो, देन आपने क्या अपने माइंड में रखना है, एक तो ये बात one plus omega plus omega square, ये तो होता है आपका जीरो के इक्वल, और वन इंटू इन सभी के गुणा कर दीजिए, ओमेगा इंटू ओमेगा स्क्वायर, ये आपका वन के इक्वल होता है। इट मीन्स कहें तो ओमेगा क्यूब आपका वन के इक्वल होता है। आपको ये दो रिजल्ट माइंड में एकदम से आ जाने चाहिए। अब देखो अगर मैं आर वन में चेंज करूं, क्या चेंज करूं, आर वन में ऐड कर दूं आर टू, उसमें ऐड कर दूं आर थ्री, तो क्या होगा। देखिए जब हमने चेंज किया आर वन में, ये आर वन में चेंज है, क्या चेंज है, आर वन में ऐड किया आर टू में ऐड किया आर थ्री, तो अपना ये बन गया A plus A omega plus A omega square, यहाँ से ए कॉमन ले लिया। मैंने अभी अभी ऊपर बताया था ये इक्वल टू जीरो के होता है, ये जीरो के इक्वल होने के कारण ए के साथ मल्टीप्लाई होके ये पूरे का पूरा आपका जीरो हो गया। इसी प्रकार यहाँ पे आपका जीरो हो गया, इसी प्रकार यहाँ पे। और according to determinant, according to determinant अगर ये Matrix लिख रखी है, देखिए यहाँ पे सिंबल Matrix का लगा रखा है इन्होंने, बट क्या फाइंड आउट करता है ये यहाँ पे determinant. देखिए क्वेश्चन में क्या कहता है, क्वेश्चन में कहता है value of the determinant, determinant की वैल्यू, ये Matrix को कैंसिल करिए, यहाँ से गलत है, ये यहाँ पे determinant होना चाहिए, Matrix नहीं है ये, इसका determinant वैल्यू फाइंड आउट करता है यहाँ पे, ठीक है। कोई एक रो अगर पूरे की पूरी जीरो हो जाए या फिर एक कॉलम पूरे का पूरा जीरो हो जाए तो इसका डायरेक्ट आंसर जीरो होता है। डायरेक्ट determinant जो आपको गिवन है Matrix, उसका determinant डायरेक्ट जीरो हो जाता है। हमने तो कंडीशन फाइंड आउट करनी थी।
अब ये ये क्या आंसर कुछ और दे रखा है डी, इनमें से कोई नहीं, बिल्कुल इनमें से कोई नहीं होगा आंसर। क्यों? क्योंकि आंसर में तो जीरो कहीं पे है ही नहीं, इसमें तो A cube plus B cube plus C cube minus, बिल्कुल कंफ्यूजन वाले आंसर दे गिवन है। बच्चा क्या करेगा, तुक्का मारेगा तो इनमें से ही मारेगा, है ना। डी पे तो बहुत कम जो जाएगा, बिल्कुल इजी टाइप का सम था। अब नेक्स्ट हम देखिए रैंक ऑफ the matrix. सबसे पहले तो ये देखो, ये थ्री बाई थ्री ऑर्डर की Matrix है, तो इस Matrix का रैंक मैक्सिमम तीन हो सकता है या तीन से कम हो सकता है। हम determinant मेथड से करेंगे। determinant मेथड क्या कहता है, आपने थ्री बाई थ्री ऑर्डर की Matrix है, इसका determinant फाइंड आउट करना। पहले तो एक इक्वल मान के इसकी determinant वैल्यू निकालनी है। आप देखोगे ना determinant निकाल के पक्का जीरो मिलेगा, थ्री बाई थ्री ऑर्डर पूरा। अब आप three by three order matrix में से टू बाई टू ऑर्डर की Matrix चूज कीजिए और उसका determinant देखिए। देखिए नौ एकम नौ, तीन तिया नौ, माइनस माइनस प्लस एक माइनस नौ, ये जीरो हो जाएगा। छः तिया अठारह माइनस अठारह, यानी कि टू बाई टू ऑर्डर का भी जीरो हो रहा है। अगर थ्री बाई थ्री ऑर्डर का determinant जीरो है तो रैंक तीन नहीं है, तीन से कम होगा, यानी कि दो होगा। अगर दो बाई दो का भी जीरो है तो रैंक दो नहीं एक होगा। इस प्रकार रैंक एक, यानी कि ऑप्शन बी इस सम का जो है करेक्ट आंसर हो जाता है। इन्होंने जिस मेथड से किया है, इन्होंने ऑपरेशन लगा के किया, आप भी कर सकते हो, बट determinant मेथड बहुत इजी मेथड होता है, हर एक जगह ये आपको दिक्कत में डाल देगा। अब देखो, if A matrix given are two matrix, then A and R two matrices, then A B का इनवर्स is. यहाँ पे देखो इंग्लिश में स्टेटमेंट गलत है, हिंदी में एक तो ए Matrix देखो ये गिवन है, एक बी Matrix गिवन है, तो आपने इनवर्स निकालना है। सबसे पहले इनकी गुणा कर लीजिए। ये कितने ऑर्डर की Matrix है, इसमें दो तो रो है एक कॉलम है, टू बाई वन, ये वन बाई, इसमें रो वन है और कॉलम दो, वन बाई टू यानी कि वन वन है, बिल्कुल गुणा हो जाएगी, टू बाई टू ऑर्डर की Matrix बनेगी ये, है ना। तो ए बी सी में से कोई आंसर होगा, तो सबसे पहले आपने गुणा करनी पड़ेगी भाई। चलो कर लीजिए गुणा। जब आप गुणा करेंगे तो वन की पहले दो के साथ करोगे दो, वन की तीन के साथ, आपको ये Matrix मिल जाएगी, ठीक है। बट याद रखना ए बी का इनवर्स तभी एग्जिस्ट करेगा क्योंकि ए बी के इनवर्स का फॉर्मूला हो जाएगा एडजॉइंट ऑफ ए बी और ए बी की determinant. अगर determinant कंडीशन है, जो determinant है वो नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए भाई। अब हमने निकाला determinant तो इक्वल टू जीरो आ गया, तो इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा। अगर इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा तो ऑप्शन डी, देखिए सोच भी नहीं सकते थे, ऑप्शन डी इस सम का जो है करेक्ट आंसर होगा।
I think so friend ये सम आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। देखिए ये क्या कहता है, ये कहता है I three एक आइडेंटिटी Matrix है ऑर्डर थ्री बाई थ्री की। Then I three का inverse is equal to I three का इनवर्स किसके इक्वल होगा, वो भी आपका थ्री बाई थ्री ऑर्डर का ही होगा। इनवर्स में जो ऑर्डर होता है, जो Matrix में ऑर्डर होता है वही उसके इनवर्स में ऑर्डर होता है, याद रखना। चलिए trace of Matrix A, trace क्या होता है? ट्रेस सिर्फ उसका डायगोनल एलिमेंट होता है ना, उनका सम होता है और कुछ भी नहीं होता। छः और चार दस और दो बारह, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ से आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जस्ट ये ट्रेस पूछ रहा था क्या होगा। नेक्स्ट ए स्क्वेयर मतलब आपने ए Matrix को ए Matrix से मल्टीप्लाई करनी है, देन ऑप्शन ए यहाँ से आपका जो है करेक्ट होगा, ये फाइनल आंसर होगा। और इसको आप यूनिट Matrix बोलते हैं या इकाई Matrix बोल सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, एक थ्री बाई थ्री ऑर्डर की रियल Matrix है A B of the rank two, इस, इस Matrix का रैंक टू है ए का, एंड ये एक बी Matrix है। Then rank of A into B क्या होगा? बिल्कुल सिंपल है। पहली Matrix का रैंक दो है, ठीक है, दूसरा Matrix three by three order का है और ए बी में Matrix का वो रैंक लेना है जो कम हो। इसका रैंक कितना हो सकता है? इसका रैंक मैक्सिमम तीन हो सकता है या तीन से कम हो सकता है, ठीक है। अब इसमें अगर देखें, इस Matrix का रैंक देखें तो आप पाओगे, देखना रैंक इसका तीन है, क्योंकि तीन बाई तीन अगर मैं बी की determinant वैल्यू करूं तो पक्का नॉट इक्वल टू जीरो आएगी। तो बी का रैंक तीन है, ए का रैंक दो है, ठीक है। आपने दोनों की मल्टीप्लाई में वो रैंक लेना है जो दोनों में सबसे कम है। सबसे कम क्या है? दो है, तो दो आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन सी आपका इस सम का जो करेक्ट आंसर होगा। अगर एक Matrix का रैंक तीन है और एक Matrix का रैंक दो है और आपने ए गुणा बी का रैंक देखना है तो याद रखना, याद रखना जब रैंक है ना दोनों में सबसे कम वाला मिल, मिलना चाहिए। एक, एक Matrix का रैंक तीन है, एक का दो है, और ए बी का रैंक दोनों गुणा करके रैंक देखोगे ना, जो कम वाला है ना वो आंसर होता है, ठीक है। ये कोई मतलब वो नहीं है कि सोल्व करके दिखाओ, ये आपने बस पता होना चाहिए कि अगर आपके पास दो Matrix है ना, जो कम वाला होता है ना वो रैंक एग्जिस्ट करता है दोनों की मल्टीप्लीकेशन में। For two similar matrix A and B, दो सिमिलर Matrix है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन कौन सी है? भाई दोनों के रैंक इक्वल हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं। दोनों के ट्रांसपोज इक्वल हो सकते हैं, हो सकते हैं। दोनों की determinant भी इक्वल हो सकते हैं, बट दोनों के ट्रेस ऐसा जरूरी नहीं कि इक्वल हो सकते हैं, ट्रेस इक्वल नहीं हो सकते, ठीक है। ट्रेस मतलब डायगोनल एलिमेंट का सम। जब दो सिमिलर Matrix है ना, उनके determinant इक्वल हो सकते हैं, उनकी मॉडुलस इक्वल वैल्यू हो सकती है, रैंक इक्वल हो सकते हैं, बट ऐसा जरूरी नहीं कि उनके ट्रेस भी इक्वल हो। ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, ये करेक्ट नहीं है, ट्रेस इक्वल नहीं हो सकते, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। The value of the determinant, इसकी अपना वैल्यू निकालनी है, कुछ भी नहीं करना। अब देखो इस Matrix में अगर आप ध्यान से देखोगे ना, राइट साइड कुछ नहीं दिया है, इक्वल टू में कुछ नहीं दिया है, तो इसमें वैल्यू रख लीजिए, ए बी सी की वैल्यू रख के, ए की वैल्यू इन्होंने वन रखी, बी की दो और सी की तीन। Matrix को सोल्व किया, ये ट्वेंटी फोर आ गया। जब आप ऑप्शन में गए, ए की वैल्यू ऑप्शन सी में जाइए, सी में यहाँ पे वन, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, तीन दूनी छः चौक चौबीस, यहाँ भी चौबीस। यानी कि जब इस Matrix में ए की जगह वन रखा, बी की जगह टू रखा, सी की जगह थ्री रखा और उसका determinant किया, आंसर चौबीस आया। जब आंसर में हर एक ऑप्शन में ए की जगह वन, बी की जगह टू, सी की जगह थ्री रखा, तो फिर आपका ट्वेंटी फोर ऑप्शन सी में आया, तो ऑप्शन सी आपका सम का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। जब ये देखिए, ये एक स्क्वायर Matrix है जिसका ऑर्डर एन है एंड ए का जो determinant है वो डेल से डिनोट किया गया है, then ये अपना बताना है। इसका मतलब होता है पूरे की पावर एन और ये determinant of A, determinant A को डेल से डिनोट किया है, माइनस फाइव पूरे की पावर एन। देखिए ये एन स्क्वायर नहीं हो सकता, माइनस तो है ही नहीं इसमें, ये भी नहीं हो सकता, तो ऑप्शन सी यहाँ से करेक्ट है। बट यहाँ पे ये भी नहीं गिवन है, एन यहाँ पे ओड है या इवन है। हालांकि ये स्क्वायर Matrix है, थ्री बाई थ्री ऑर्डर की हो सकती है, फोर बाई फोर ऑर्डर की हो सकती है। इस सवाल पे ऑब्जेक्शन लग सकता है क्योंकि माइनस एन ये नहीं कहा इन्होंने, एन ओड है, एन इवन भी हो सकता। अगर एन इवन होगा तो यहाँ से है ना आपका माइनस बाहर निकल आएगा और, अ, प्लस आएगा, अगर ओड होगा तो माइनस, ये तो मतलब ऑब्वियसली, ठीक है, वो उसके जो है उस पर डिपेंड करता है कितने ऑर्डर है। If three by three order की एक स्क्वायर Matrix है ए सच that ए की फाइव जीरो है, then consider the following two statement. इसमें आपने दो स्टेटमेंट गिवन है। इस टाइप का सम ए की फाइव आपका जीरो है, ये देखो I three minus A की पावर माइनस वन ले लीजिए यहाँ पे आप, तो इसका formula one plus A plus A square plus A cube ऐसे चलेगा, ये ए फाइव जीरो हो जाएगा, ए फाइव है ना, ऐसे। तो इसमें ये तो स्टेटमेंट ट्रू है बट ये फॉल्स है आपकी, आपकी I three minus A invertible होगी बट ये नहीं होगी। ऑप्शन टू करेक्ट कहाँ है, first is not correct, option first is correct but second is not correct, option first is not correct but second is correct, option B इसमें है ना, ऑप्शन सी गिवन है बट बी आपका इसमें जो है ये देखो यहाँ पे भी कहा है ये माइनस, बट ऑप्शन में सी दे रखा है। दोनों कथन सत्य नहीं भाई, इसमें सिर्फ एक कथन सत्य है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सम की ओर। ये determinant अपना फाइंड आउट करना है, कुछ भी नहीं करना, इसको अलग अलग तोड़ के भी हो सकता है, या इसका इन्होंने तो डायरेक्ट ही determinant फाइंड आउट कर दिया, ठीक है, अलग अलग भी हो सकता है। इन्होंने क्या किया देखो, जब मैंने बताया था आपको तीन वन वन दिखाई, देखो वन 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 दिखाई दे, तो पहले टू को तो आप जीरो जीरो कर लो, अब एक के रिस्पेक्ट में एक्सपेंड कर दो इसको, इसकी इसके साथ मल्टीप्लाई, इसकी इसके साथ, जब आप मल्टीप्लाई करेंगे और इसको सोल्व करेंगे तो सारे कैंसिल हो जाएंगे आपस में, एक्स जेड ये वाई ये इससे ये, तो आपका फाइनल आंसर यहाँ से इस सम का जो है जीरो आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी इस सम का जो है फाइनल आंसर हो जाएगा। I think so friend ये सम आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। If the determinant of n square matrix A is three, यानी कि determinant एन स्क्वायर matrix का कितना है, थ्री है, ये एन बाई एन ऑर्डर की Matrix है, and adjoint of A is, यानी कि एडजॉइंट ऑफ ए इज वो कितना है आपका, वो तीन सौ तरतालीस है, दो सौ तरतालीस सॉरी। अब एक बात याद रखना, इसमें फॉर्मूला होता है ए का determinant की पावर एन माइनस वन, क्योंकि एन ऑर्डर की Matrix है ये, ठीक है। ये आपको गिवन है थ्री की पावर एन माइनस वन, क्योंकि ये determinant की वैल्यू गिवन है, इज इक्वल टू दो सौ तरतालीस को आप तीन की पावर कितना लिख सकते हैं, पाँच। ये देखिए सोल्व भी कर रखा है, तीन की पावर पाँच लिख सकते हैं। जब बेस सेम है तो पावर इक्वल हो जाती है, यहाँ से एन की वैल्यू आपकी सिक्स आ जाएगी, यानी कि ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। यहाँ से एडजॉइंट ऑफ ए किसके इक्वल होता है, इसका फॉर्मूला पता होना चाहिए, determinant of A raise to power n minus one, यानी कि ऑप्शन डी इस सम का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि सिक्स। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट सम आपका क्या कहते क्या कहता है ये देख लीजिए, कैसे आपका ये सम जो है सोल्व किया गया है। ये भी बिल्कुल अच्छे टाइप का क्वेश्चन है, ज़्यादा डिफिकल्ट टाइप का क्वेश्चन नहीं है। इसमें determinant की प्रॉपर्टी के साथ लॉगरिथम की प्रॉपर्टी भी यूज हुई है। देखिए तीन को कैसे लिख सकते हैं, तीन दूनी छः ऐसे लिख सकते हैं लोग, और लोग एम इंटू एन का फॉर्मूला हो जाएगा log m plus log n, ठीक है। ऐसे तीन दो की फॉर्म में लिख लेंगे हर एक को। इसको लिख सकते हैं लोग दो की पावर तीन, दो दूनी चार दूनी आठ, तो तीन लोग दो हो जाएगा ये। इसको पा-, इसको कैसे लिख सकते हैं, पाँच दूनी दस, ठीक है, तो उसमें भी आपका पाँच दूनी दस, ये अलग अलग हो गया, ये हो गया। अब इसमें आर वन में चेंज करते हैं, क्या करते हैं, R three minus R one, R three में से आर वन को जो है सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, ये गलत है, आर वन में से आर थ्री को सब्ट्रैक्ट करना है। जब कि चूंकि आपने आर वन में चेंज किया है, आर वन में से आपने आर थ्री को सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। अब जब आप इसमें ऑपरेशन अप्लाई करोगे तो आप ध्यान से देखोगे इधर में लॉग टू के रिस्पेक्ट में इसको इन्होंने तो ये डायरेक्ट कर दिया, बट आप करके देखना इसको, ठीक है। इसमें से इसको जो है निकाल दीजिए, ठीक है, लॉग टू में से इसको निकाल दीजिए, लॉग टू बच जाएगा, यहाँ पे भी लॉग टू बच जाएगा, यहाँ पे भी लॉग टू बच जाएगा, ठीक है। फोर में से थ्री को आपने जो है सब्ट्रैक्ट किया है, R two minus R one, R three minus R one, ये चेंज किया है। आर थ्री में से आर वन में चेंज क्या किया है, आर वन में चेंज किया है R three minus R one, R three में से आर वन को घटा दिया इन्होंने, ठीक है। तो यहाँ से लॉग टू ये सेम बच जाएगा। इसी प्रकार फिर क्या किया इन्होंने, आर वन में क्या चेंज किया, आर वन सी वन में कॉलम में ही चेंज कर लिया, इस कॉलम में से ये आ, इन्होंने जो है घटा दिया, C two minus C one, ठीक है। इसमें से ये गया आपका जीरो, इसमें से ये गया ये बच जाएगा, इसमें से इसमें से ये जाएगा आपका, तो टू टाइम्स माइनस में बच जाएगा, ठीक है। ये तो डायरेक्ट इसलिए कहता है, अगर ये सेम दिखते देन आपका ये डायरेक्ट है, इसके रिस्पेक्ट में एक्सपेंड कर दो आप इसको ऐसे, ठीक है, लॉग टू के रिस्पेक्ट में जब मल्टीप्लाई करेंगे ना ये सारा जीरो हो जाएगा आपका, तो determinant वैल्यू आपकी इस सम की जो है जीरो आ जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। बिल्कुल ठीक टाइप का सम है, ज़्यादा डिफिकल्ट टाइप का सम नहीं है, जस्ट प्रॉपर्टी लगा के आप अच्छे से इस determinant को सोल्व करके देखना, अगर नहीं हो तो कमेंट करना, मैं करके दिखा दूंगा आपको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। ये मेरे हिसाब से कई बार सवाल पूछ लिया है। अगर यहाँ पे मैं बीटा कर दूँ ना, जो आपका लास्ट सम था, क्या मैं इसको करके दिखाऊं? देखिए सिक्स को तीन दूना छः ऐसे लिख दिया, आठ को तीन लोग दो लिख दिया, दस को ये लिख दिया इन्होंने को, ठीक है।
इसकी बजाय है ना आप इसमें चेंज करो आर थ्री में, यहाँ लिखने का गलत तरीका है, आर थ्री में चेंज करते हैं, क्या करते हैं R three minus R one ये चेंज करते हैं, आर थ्री में से आर वन को घटाते हैं। ये है ना, पता क्या है, मैं इधर इसलिए सोल्व नहीं करता क्योंकि ये टाइम ले जाएगा आपका यहाँ पे और इतना स्पेस भी नहीं होता। तो आप ऐसा करना, आप सेल्फ करके देखना इसको, अगर नहीं हो तो कमेंट कर देना, मैं स्पेशल आपको ये समझा दूंगा, ठीक है, क्योंकि जितना टाइम उसमें लगेगा इतना ही फिर सारी वीडियो में लगेगा। देखिए ए अल्फा की वैल्यू आपको गिवन है, which one of the following, अब यहाँ पे बीटा है, अगर मैं यहाँ पे बीटा रिप्लेस कर दूँ तो याद रखना ये सारे बीटा बन जाएंगे। यहाँ पे जहाँ पे अल्फा है ना वो बीटा में कन्वर्ट हो जाएंगे। देखो समझना, इधर दे भी रखा है आपको, ए अल्फा गिवन है, इसकी determinant वैल्यू गिवन है, ठीक है, और इन्होंने तो डायरेक्ट ऑप्शन से कर दिया, ये एडजॉइंट ऑफ अल्फा निकाल लिया, ठीक है। ए इनवर्स क्या होता है, एडजॉइंट अल्फा और अल्फा की मॉडुलस वैल्यू। एडजॉइंट अल्फा ये आया क्योंकि टू बाई टू ऑर्डर की Matrix का एडजॉइंट निकालना बिल्कुल ईजी होता है determinant, बट हमने देखा कि जो ए इनवर्स की वैल्यू आई है ना, ये, ये इक्वल नहीं है किसकी, ए अल्फा के, क्योंकि ए अल्फा की वैल्यू क्या है आपकी, देखो ऊपर है आपकी ए अल्फा की वैल्यू, ए अल्फा की है cos alpha sine alpha minus sine alpha cos alpha, तो वो है कोस अल्फा साइन अल्फा, यहाँ पे माइनस साइन है तो वो ये है cos alpha sine alpha minus sine alpha and cos alpha. क्या ये वैल्यू इक्वल है? नहीं, ये दोनों वैल्यू इक्वल नहीं है, इसलिए बोलता है कि ए इनवर्स यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करता। चलिए नेक्स्ट हम की ओर बढ़ते हैं। The inverse matrix of the inverse matrix of the matrix A exist if A is a square matrix and A का determinant not equal to zero, क्योंकि ए इनवर्स का फॉर्मूला क्या होता है, adjoint of A by A की मोड वैल्यू। अगर और कंडीशन होती है ये नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए, इसको बोलते हैं determinant of A not equal to zero, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ से जो है सम का करेक्ट आंसर हो जाता है। अब देखिए मैंने आपको जो बताया था वही है, ये बोलता है let a square matrix A B such that A, A square, A cube are non-zero matrix, but A4 is zero matrix, then आपने इसकी वैल्यू निकालनी है। आपने पूरे की माइनस वन करी, one two three four five R तक गई है, ठीक है। ये बोलता है ए फोर आगे सारी की सारी ये आगे आपकी सारी की सारी जीरो होती चली गई, तो यहाँ से one plus A plus A square A cube की वैल्यू क्या आई, वन माइनस ए इनवर्स आई, ए इनवर्स, ठीक है।
क्या बोलता था, देन ए आई इज क्या होगा, ये वैल्यू होगी वन प्लस ए प्लस ये, है ना, ऑप्शन डी आपका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा इस सम का। ए इनवर्स पूछता है यहाँ पे, then A inverse equal to, आई समझ में, इसका इनवर्स पूछता है, ये इनवर्स किसके इक्वल होगा। देखिए नेक्स्ट सम क्या कहता है आपका, रैंक ऑफ द matrix, इस Matrix का रैंक या तो तीन हो सकता है या तीन से कम हो सकता है, ठीक है। अब हम अगर इसका रैंक देखें, इसका determinant फाइंड आउट करना, जब इसका देखिए इसमें से इस ये ये कॉलम, इसमें से अगर मैं दो कॉमन ले लूँ तो ये वन टू थ्री बच जाएगा। According to property of determinant ये कॉलम और ये कॉलम आइडेंटिटी होने के कारण थ्री बाई थ्री ऑर्डर का determinant आपका क्या होगा, जीरो। तो इसका रैंक जब determinant जीरो हो जाए तीन से कम होगा, यानी कि दो होगा। अगर दो बाई दो ऑर्डर का देखो आप चेक करके, चार एकम चार माइनस चार, ये तो जीरो होगा, सात दूनी चौदह माइनस सोलह, ये जीरो नहीं हुआ। अब टू बाई टू ऑर्डर का determinant निकाला और नॉट इक्वल टू जीरो है तो इसका रैंक दो होगा, ठीक है। determinant मेथड से करिए आप इसको। ये दिखने में तो आपको आसान लग रहे हैं ऑपरेशन पर थोड़ा दिमाग लगाना पड़ता है, पेपर में दिमाग नहीं लगाना, याद रखना, पेपर में तो डायरेक्ट चलना है सीधा एकदम आपने। ए Matrix आपको गिवन है, then adjoint of A, adjoint of A find out करना, इसका फॉर्मूला होता है आपका ए का determinant N minus one, three by three order की Matrix है तो ए का determinant थ्री माइनस वन यानी कि ए के determinant टू स्क्वेयर कर देना है। सिंपल है, इसका determinant फाइंड आउट करो पहले तो माइनस टू आया, माइनस टू का स्क्वेयर कर दो, माइनस टू का स्क्वेयर माइनस प्लस फोर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ से आपका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। आई थिंक सो फ्रेंड ये सम आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये बोलता है the system of the equation ये गिवन है has unique solution. Unique solution कब होते हैं, किसी Matrix के यूनिक सॉल्यूशन कब होते हैं, जब लैम्डा की value not equal to zero हो। इट मीन्स ए के determinant की value not equal to zero. ये बताने की जरूरत नहीं है ए क्या होता है, इसका determinant निकालिए, इसके अंदर से ये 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 जो कोफिशिएंट है ना ये ए होते हैं, ये जो है ये बी होते हैं, एक्स होते हैं, एक्स वाई जेड आपके। इसका determinant फाइंड आउट किया नॉट इक्वल टू जीरो, तो लैम्डा की value minus seven by two आ गई। आई थिंक सो फ्रेंड ये सम आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। इसमें तो सिर्फ सिंपल सी बात रिलेशन दिख ही रहा है। A and B are square matrix of the same order, which of the following is true. ये कभी Matrix के अंदर ट्रू नहीं होता। अगर होता है तो कब होता है, जब A B matrix B A के इन्वर्टिबल Matrix हो, उस सिचुएशन में ट्रू होता है। ये भी नहीं होता।
ठीक है, ये होता है डी, ये भी नहीं होता। दो वर्ग वर्गों के अंतर को आप ऐसे Matrix के में आप लिख नहीं सकते, तो इट मीन्स यानी कि ऑप्शन डी इस सम का जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। सिंगुलर Matrix, जब भी ये सिंगुलर Matrix वर्ड लिखा तो याद रखना ए का determinant आपका इक्वल टू जीरो होता है। तो कुछ भी नहीं किया, यहाँ से इसका determinant इक्वल टू जीरो रख के यहाँ से लेमडा की वैल्यू निकाली, लेमडा की वैल्यू आपकी माइनस एट आ गई। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट सम क्या कहता है, इफ ए Matrix गिवन है तो A square minus four A minus A I then the value of alpha. बिल्कुल सिंपल है, कुछ भी नहीं है यार ये। इसमें क्या करना है, आपने इक्वेशन फाइंड आउट करनी है। देखना ये टू बाई टू ऑर्डर की Matrix है तो इक्वेशन भी टू बाई टू ऑर्डर में बनेगी, प्लस स्टार्ट होगी, यहाँ पे प्लस माइनस, यहाँ पे trace value of A X plus यहाँ पे एक्स का determinant फाइंड आउट करना इज इक्वल टू जीरो। सबसे पहले तो X square minus trace value diagonal element का सम दो और दो चार हो जाएगा, प्लस इसका determinant वैल्यू दो दूनी चार, माइनस माइनस प्लस, एक माइनस अपने दोहरे से एक एक कम एक तीन आ जाएगा, इज इक्वल टू जीरो। ठीक है, तो अब देखो ये माइनस है, ये अगर यहाँ पे ये प्लस है, ये प्लस है तो कब होगा ये प्लस, अगर मैं यहाँ पे माइनस कर दूँ और यहाँ पे माइनस कर दूँ, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाता है, लिख सकते हैं। तो यहाँ से अल्फा की वैल्यू क्या आ गई, माइनस थ्री, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ से आपका करेक्ट है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। इजी टाइप का सम था, ये सम रिपीटेड सम है। ए Matrix आपको गिवन है, देन नाइन ए इनवर्स आपने फाइंड आउट करना है। तो सिंपल है, पहले तो ए इनवर्स फाइंड आउट कर लीजिए। ए इनवर्स क्या होता है, एडजॉइंट ओवर ए, ए की मोड वैल्यू, ये तो आप कर ही लोगे। ठीक है, देखिए कैसे, फिर भी इसका सॉल्यूशन बता देता हूँ मैं। ए की mod value not equal to zero आई है, ठीक है, माइनस उन्नीस आई है, एडजॉइंट ऑफ ए ये निकाल लिया आपने, तो उन्नीस ए इनवर्स निकालना था, ये तो एडजॉइंट ए की वैल्यू आई है, ये इसके determinant की वैल्यू आई है, तो इससे ये कैंसिल होके माइनस से minus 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 plus A हो जाएगा, यानी कि यहाँ से आपका उन्नीस A inverse is equal to A के आ जाएगा। A and B are square matrix of the three three by three order के सच दैट determinant ए दे दिया, बी दे दिया, determinant of three A B पूछता है ये, three A B, three by three order की Matrix है तो तीन तीन होती है सत्ताईस बाहर निकलेगा। फिर determinant of A given है minus one, determinant of B given है थ्री, सताईस तिया इक्यासी माइनस के इक्यासी, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ से जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए, A and B are two square matrix such that A B is equal to A, B A is equal to B, then आपने बताना है कौन सा ठीक है। ठीक है, इसमें बोलता है आइडेम्पोटेंट।
आइडेम्पोटेंट Matrix कौन सी होती है? जिसमें A square is equal to A के होता है, आइडेम्पोटेंट Matrix होती है। बिल्कुल A square is equal to A के है, देखो ए बी है इज इक्वल टू ए है, इसको ए से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। जब इसको ए से ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा आपका A B A is equal to A square, और यहाँ पे ए बी की वैल्यू क्या है, ए है। यहाँ ऐसे नहीं करेंगे, यहाँ बी ए की वैल्यू रखेंगे, बी ए की वैल्यू क्या है, बी है, is equal to A square, और ए बी की वैल्यू क्या है, अगेन ए है। अब देखो आप A square is equal to A आ गया, ये कौन सी प्रॉपर्टी होती है, अगर A square is equal to A हो तो आइडेम्पोटेंट प्रॉपर्टी होती है। इसी प्रकार बी ए भी होगा आपका, यानी कि ऑप्शन ए आपका यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें एक बार तो पोस्ट मल्टीप्लाई करना, ये करके नहीं दिखाया गया बट ऐसे ही होगा। ये ए Matrix आपको गिवन है, ये आपको बी Matrix गिवन है, सिंपल है। ए Matrix को चार से गुणा कर देना है दोनों साइड, बी को माइनस तीन से गुणा कर देना है और दोनों को ऐड कर देना है C as it is. C को सी की वैल्यू निकालनी है, ये दोनों को ऐड करके राइट साइड करके साइन चेंज कर दो, बस इतना सा फर्क होगा। ये प्लस था ये माइनस हो जाएगा, माइनस था प्लस हो जाएगा, तो सी बिल्कुल चिंदी टाइप का सम था। देखिए इक्वेशन आपको गिवन है, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन होते हैं तो एक का determinant is equal to zero होता है, ठीक है। इसमें म्यू म्यू और लैम्डा की वैल्यू निकाल ली है इन्होंने, इन्होंने तो डायरेक्ट कर दिया सम। कैसे देखो, ये इक्वेशन पहली गिवन थी, इक्वेशन दूसरी गिवन थी, ये इक्वेशन तीसरी है, ये ऑप्शन से कर लिया। अगर म्यू को मैं दस ले लूँ और लैम्डा को मैं थ्री ले लूँ तो ये दोनों आइडेंटिकल हो जाएंगी, सेम हो जाएंगी। अगर ये दोनों इक्वेशन आपकी सेम हो गई तो it means इसके अनेक अनंत हल हैं, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन हो जाएंगे। तो लैम्डा की वैल्यू तीन और म्यू की वैल्यू दस, डायरेक्ट सम हो जाएगा ये। अगर तीन इक्वेशन में से दो इक्वेशन आपकी आइडेंटिकल हो जाए तो याद रखना इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन होते हैं। लैम्डा के किस मान के लिए do not have, do not have a solution, इसके कोई सॉल्यूशन नहीं है भाई। सॉल्यूशन कब नहीं होते, Matrix के सॉल्यूशन कब एग्जिस्ट नहीं करते, Matrix के सॉल्यूशन तब एग्जिस्ट नहीं करते जब determinant is equal to zero हो।
अब determinant जीरो निकालने के लिए वन, ये लैम्डा वन वन है और ये आपका one lambda one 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 lambda, ये आपका है। इसका determinant निकालना है आपने। याद रखना, अगर determinant को यहाँ ऑप्शन से जीरो ले लें तो इसका determinant वैल्यू जीरो आ जाएगी। एक इक्वल मान लेना इसको, तो इसकी determinant वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। यानी कि ऑप्शन सी यहाँ से आपका सेटिस्फाई कर जाएगा। ये, ये नहीं लिखना आपने, आपने जस्ट इसका determinant फाइंड आउट करना है, कुछ नहीं करना आपने। अगर वो determinant आपका जीरो आ जाए लैम्डा की किस वैल्यू के लिए, लैम्डा की वैल्यू जीरो के लिए ये determinant आपका जो है, लैम्डा की वैल्यू यहाँ से जीरो निकलेगी। करके देख लीजिए, ले करके देखते हैं यहाँ पे लैम्डा इंटू, देखो ये कैंसिल ये cancel, lambda square minus one minus one into ये कैंसिल ये कैंसिल, लैम्डा माइनस वन, यहाँ से प्लस का वन इंटू ये कैंसिल ये cancel, lambda square minus one, ठीक है। यहाँ से देखिए लैम्डा माइनस वन तो कॉमन आ जाएगा, ये बच जाएगा अंदर lambda, lambda plus one minus one plus lambda plus one, ये बच जाएगा क्योंकि लैम्डा माइनस वन तो कॉमन आ गया। अब देखो समझना, यहाँ से ये हो जाएगा lambda square plus lambda minus one plus lambda plus one, इससे तो ये कैंसिल, दो कंडीशन होगी, या तो lambda is equal to zero आना चाहिए ना, एक तो लैम्डा वन हो जाएगा यहाँ से, यहाँ से लैम्डा की वैल्यू एक कॉमन ले लो, यहाँ से लैम्डा प्लस टू बराबर जीरो, तो यहाँ से लैम्डा की वैल्यू जीरो भी आ जाएगी, लैम्डा की वैल्यू माइनस टू भी आ जाएगी, तो कहीं आ जाएंगे यहाँ से जीरो भी है, लैम्डा की वैल्यू सेटिस्फाई कर रही है, माइनस टू भी कर रहा है, प्लस का वन भी कर रहा है, कोई हल नहीं है भाई। ऑप्शन तो इसके तीन सेटिस्फाई कर रहे हैं यहाँ पे। ये कुछ भी वैल्यू रख दो, जीरो रख दो, वन रख दो, माइनस टू रख दो, या तो ये कहता है कि कोई हल नहीं है, कौन सा ऑप्शन गलत है, तो कह सकते हैं यहाँ पे ये, ये ऑप्शन ठीक हो सकता है, अदरवाइज ये, ये तो तीनों ही ठीक लग रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि जब वैल्यू रखते हैं तो तीनों ही ठीक आते हैं। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। The system of the equation consistent कब होते हैं, जब सॉल्यूशन होते हैं, और सॉल्यूशन कब होते हैं, जब determinant not equal to zero होता है। तो इसका determinant निकाल लीजिए, नॉट इक्वल टू जीरो के रख दीजिए। इन्होंने तो सिंपल इक्वेशन की हेल्प से ही कर दिया, इनको दिख रहा था अगर मैं इन दोनों को ऐड करके इसमें ऐड कर दूं तो ये आपका जीरो हो जा रहा है। देखो एक एक्स एक एक्स दो एक्स, तो इन्होंने यही किया।
ए बी सी तो राइट साइड थे, ऐड कर दिया इक्वेशन फर्स्ट सेकंड थर्ड को। जब फर्स्ट सेकंड थर्ड को ऐड करोगे तो राइट साइड लेफ्ट साइड आपकी जीरो हो जाएगी, right side A plus B plus C हो जाएगा। तो सो सिंपल, यहाँ से इन्होंने इक्वेशन की हेल्प से ही कर दिया। हालांकि तीन इक्वेशन है, आपका माइंड कहाँ जाएगा, आपका माइंड जाएगा कि इसका determinant फाइंड आउट करो, बट नहीं, यहाँ इन्होंने डायरेक्ट कर दिया। इक्वेशन की हेल्प से भी आप कर सकते हो, नथिंग, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, इसमें रूल बताना है आपने, ए माइनस बी का स्क्वायर ए बी, ये तभी होल्ड करता है जब ये इन्वर्टिबल हो, A B is equal to B A तभी होल्ड करता है। Three by three order matrix है तो इनकरेक्ट बताना, ये बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि इसकी थ्री माइनस वन हो जाएगा, एन माइनस वन, तो ये आपका टू हो जाएगा। एडजॉइंट ऑफ नहीं, ये नहीं है, ये होता है determinant N minus two into A, ये होता है, तो ये, ये आपका है, हालांकि गलत है बट ठीक ही है। ये, ये फर्स्ट ही प्रॉपर्टी होती है, ये दो दूना चार, दो की पावर, इसमें दो की पावर थ्री माइनस वन बाहर निकलता है एडजॉइंट ऑफ ए, यानी कि तीन में से एक गया दो तो, तो फोर निकलेगा, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहाँ से आपका करेक्ट है, हालांकि इनकरेक्ट है बट करेक्ट है ये। A J real skew symmetric matrix, याद रखना स्क्यू सिमेट्रिक Matrix से डायगोनल जीरो होते हैं। थ्री बाई थ्री ऑर्डर की Matrix है, देन Matrix ए इज, भाई Matrix ए क्या होगी, सिंगुलर होगी क्योंकि थ्री बाई थ्री ऑर्डर की Matrix स्क्यू Matrix है और ओड ऑर्डर की है तो इसका determinant इक्वल टू जीरो होगा। अगर determinant is equal to zero तो वो सिंगुलर होती है, ठीक है। चलिए, one of the root of the equation, इस इक्वेशन का एक रूट क्या होगा, ठीक है। तो या तो आप ऑप्शन की हेल्प से भी कर सकते हो, ये पुट करके देख लीजिए, जो इस determinant को जीरो कर दे वही इसका रूट होगा, या फिर इन्होंने determinant फाइंड आउट किया है, determinant फाइंड आउट करके x प्लस वन जो है कॉमन लिया, या तो ये जीरो होगा या ये Matrix जीरो होगी। जब वन प्लस एक्स को इक्वल टू जीरो रखें तो x की वैल्यू माइनस वन आ जाएगी, सिंपल सी बात है, एक ही तो रूट पूछा है और वो ऑप्शन में है, तो ऑप्शन सी यहाँ से करेक्ट हो जाए। कुछ भी नहीं करना, कॉमन को बाहर निकालना है सब में, ठीक है। ज़्यादा नहीं सोचना आपने, बस इतना ही चलना है जितना आपसे पूछा गया है। ये x की वैल्यू माइनस वन आ जाती है। अब इस टाइप के सम आप ऑप्शन की हेल्प से ही करेंगे। इज इक्वल टू, यहाँ पे कौन सी वैल्यू इसको सेटिस्फाई करती हैं, जब आप जीरो वैल्यू रखेंगे, जीरो वैल्यू रखेंगे तो देखो ये आपका टू, टू की पावर जीरो, यहाँ पे आपने ना वन रखना है, ये तो बी ऑप्शन को बोलता है हिम्मत।
जीरो कि इसकी वैल्यू क्या होगी। ठीक है, आप अपने पास से ही वन रख लीजिए, इसके determinant की वैल्यू पूछता है ना, वन रख लीजिए आप यहाँ पे, के की वैल्यू वन रख लीजिए तो ये determinant आ जाएगा इसका इज इक्वल टू ये वन माइनस वन टू की पावर जीरो वन हो जाएगा, ये आपका टू हो जाएगा, ये आपका फोर हो जाएगा, नीचे भी ये वन रखे टू में से वन गया वन हो जाएगा, थ्री में से थ्री में से वन गया टू हो जाएगा, ये फाइव में से वन गया फोर हो जाएगा। अब इसकी determinant वैल्यू पूछता है तो देखोगे आप इसमें क्या है, इसमें आपके दो रो आपकी आइडेंटिकल है, सेम है, तो इसका determinant डायरेक्ट आपका जीरो हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी यहाँ से जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट सम की ओर बढ़ते हैं। ए एंड बी आपको फाइव बाई फाइव ऑर्डर की matrix गिवन है, देन रैंक ऑफ ए पाँच है, रैंक ऑफ बी तीन है, जो मल्टीप्लाई में होगा, जो छोटी वाली matrix होती है वही रैंक होता है, ऑप्शन बी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। A is a square matrix of the order n and lambda is a scalar, then ये है ना याद रखना एन माइनस वन बार निकलेगा, लैम्डा की पावर एन माइनस वन और एडजॉइंट ऑफ ए, लैम्डा की power n minus one adjoint A, option A correct है, ये determinant नहीं सिर्फ यही है ना। Next the rank of the matrix, इस matrix का रैंक या तो तीन हो गई, तीन से कम हो गया क्योंकि थ्री बाई थ्री ऑर्डर की matrix है। जब आपने इस ऑर्डर का determinant निकाला वो जीरो आ गया, यानी कि रैंक तीन नहीं है, तीन से कम है। जब टू बाई टू ऑर्डर की matrix ली उसका determinant not equal to zero आए तो रैंक इसका टू है, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ से जो है सम का करेक्ट आंसर हो जाता है। इसमें भी आपने रैंक फाइंड आउट करना सेम सम है। For a real skew symmetric matrix A of odd order, odd order की matrix है ना, याद रखना उसका determinant is equal to zero होता है, इक्वल टू जीरो। ठीक है, चलिए ए matrix है, बी है और सी matrix है, तो आपने क्या निकालना है, A cube plus B cube plus C cube minus A B minus B C minus C A each क्या होगा भाई, ये तो करके देखना पड़ेगा आपने। पहले ए क्यूब निकालिए, बी क्यूब, सी क्यूब, ये इन्होंने वैसे अच्छे से दिखा नहीं रखा, करके देख लीजिएगा भाई। ये सिंपल है, कोई मतलब ज़्यादा इसमें टेक्निक का यूज नहीं कर रखा इन्होंने, सिंपल है। ठीक है, अगर देखे तो यहाँ पे कोई फॉर्मूला भी नहीं बन रहा, कुछ भी नहीं बन रहा, ये आपका टाइम कंज्यूमिंग है बस, सब टाइम लेगा ये आपका। हालांकि ये जीरो बन गया, यहाँ पे जीरो बन गया भाई, बट टाइम लेगा, ये करके देखना पड़ेगा। Rank of five by five order matrix A is three, then rank of adjoint of A is. अगर ए का रैंक थ्री है और एडजॉइंट ऑफ ए का रैंक क्या होगा, उसका भी थ्री ही होगा। याद रखना किसी matrix का रैंक थ्री है और उसके एडजॉइंट का भी वही रैंक होगा। ठीक है, ये इन्होंने करके दिखा रखा है। नेक्स्ट हम देखिए, the system of the linear equation does not a solution. अगर उसके सॉल्यूशन नहीं है तो क्या होगा? इन्होंने ए बी की हेल्प से निकाल रखा बट यहाँ पे है ना इसके ही हेल्प से निकाल दिया, ये छोड़ दो यहाँ पे, इसका determinant निकालना। ये क्या बोलता है, इसके क्या है, not solution, does not a solution. अगर सॉल्यूशन नहीं है तो इसका determinant इक्वल टू जीरो होगा। तो यहाँ से कुछ भी नहीं है, determinant की वैल्यू निकाल ली तो ये वैल्यू आ गई आपकी लैम्डा की। यहाँ तो वैसे सीधा ही दिख रहा था, एक रूट बोलता तो नहीं आता सीधा ही lambda plus two is equal to zero, या तो ये Matrix जीरो होगी या ये जीरो होगी, तो लैम्डा की वैल्यू यहाँ से डायरेक्ट है माइनस टू। तो ये क्या पूछता था यहाँ से, then lambda, और ऑप्शन में भी मिलता है माइनस टू, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर आप इसका आगे सॉल्यूशन देखोगे ना तो इसमें ये बना है, एक तो माइनस टू आया है लैम्डा की वैल्यू माइनस टू, एक प्लस वन आया है, प्लस वन ऑप्शन में देखिए है क्या नहीं है, है डी। बट अगर यहाँ पे देखें, देखो समझना आप, यहाँ पे एक फंडा है, यहाँ पे इन्होंने जो कर रखा है, एक तो लैम्डा की वैल्यू यहाँ से माइनस टू है, एक लैम्डा माइनस वन का square is equal to zero है। भाई लैम्डा माइनस वन का square is equal to zero नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि लैम्डा की वैल्यू माइनस वन एग्जिस्ट नहीं करेगी, तो ये वैल्यू आप रिजेक्ट कर देंगे यहाँ से। इसमें ये फंडा है, बिल्कुल इस समय ये फंडा है कि भाई माइनस वन आप नहीं लेंगे क्योंकि ये वैल्यू इसको रिजेक्ट करेगी, इस Matrix को ये वैल्यू जीरो नहीं बना सकती, ठीक है। प्लस वन। देखिए next sum, the following two statement are given, square matrix A such that A five zero, then A plus one is invertible. देखो ये रिपीट हो गया, option two is correct but not A, तो ऑप्शन देखो यहाँ पे बी है आपका, हमने पहले भी बताया था आपको इस टाइप का sum. The value of determinant ये करके देखना पड़ेगा आपको, सिंपल है, ज़्यादा कुछ नहीं है, आप इसको बस एक्सपेंड करके कर दीजिए तो ऑप्शन डी यहाँ से आपका करेक्ट हो जाएगा। इसमें कोई ज़्यादा रैंक ऑफ द Matrix, ये थ्री बाई थ्री ऑर्डर की Matrix है तो आपने रैंक बताना था, इसको एक इक्वल मान लीजिए, और जब आप इसका determinant निकालेंगे ना तो वो नॉट इक्वल टू जीरो आएगा, तो इस कारण इसका रैंक कितना हो जाएगा आपका, थ्री हो जाएगा, सॉरी।
वो इक्वल टू जीरो आएगा, क्योंकि इसका रैंक टू गिवन है। तो ये देखोगे आप इक्वल टू जीरो आएगा थ्री बाई थ्री ऑर्डर का। और जब आप ए का determinant निकालोगे टू बाई टू ऑर्डर का, वो आपका नोट इक्वल टू जीरो आने के कारण इसका रैंक आपका दो हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ से करेक्ट है। ए Matrix है sum of the symmetric and skew symmetric matrix. देखो क्या बोलता है, बी तो है sum of the symmetrics and C क्या है स्क्यू, तो बी की वैल्यू पूछता है, बी की वैल्यू क्या हो जाएगी one by two A plus A का ट्रांसपोज। आपने ये फाइंड आउट करना है। अगर ये पूछता स्क्यू सिमेट्रिक Matrix सी है जो, उसकी वैल्यू हो जाएगी one by two A minus A का ट्रांसपोज, ठीक है, और वो माइनस डी के इक्वल होगी, याद रखना। जो भी आंसर आएगा ना उसका साइन चेंज करना पड़ेगा आपको। हालांकि ये बी की वैल्यू पूछता था, कुछ भी नहीं करना आपने, ये ये निकाल लिया इन्होंने, बी तो यही था, ए प्लस ए का ट्रांसपोज और सी ये था आपका, तो ये बी की वैल्यू पूछता तो ये बी की वैल्यू है आपकी, कुछ भी नहीं। If A is a non singular matrix then, अगर ए नॉन सिंगुलर Matrix है यानी कि determinant इक्वल टू जीरो नहीं है, तो याद रखना देन इनमें से कौन सा आपका, क्या इसके determinant नहीं भाई, determinant इक्वल होते हैं। अगर ए Matrix का determinant करो और ए के ट्रांसपोज का, वो इक्वल होते हैं, इसमें तो नोट इक्वल, तो ये गलत है, ये ट्रांसपोज है, ए इंटू ए का ट्रांसपोज ए स्क्वायर, ये ए का ट्रांसपोज है भाई ऐसे, तो बिल्कुल ए स्क्वायर के बराबर ही होती है, ये गलत है, इक्वल होते हैं ये, ये ठीक है, ए का ट्रांसपोज इंटू ए, ये ये सेम ही तो है, ये दोनों के दोनों, ये ठीक है आपका, तो ये गलत है, गलत ये पूछता था कौन सा इनमें से गलत है, ये गलत है, ए का determinant प्लस ए का ट्रांसपोज का determinant not equal to zero, zero हो भी सकता है वो, ऐसी कोई बात नहीं है कि वो हमेशा ही नॉन इक्वल टू जीरो होता है। ये आपने इनवर्स फाइंड आउट करना है भाई, सो सिंपल, इसको ए के इक्वल मान लो। ए इनवर्स का फॉर्मूला क्या है, एडजॉइंट ए और ए का determinant, ये निकाल दीजिए आप, सो सिंपल, बिल्कुल इजी सा सम है ये। आपने ए का determinant निकाला, माइनस एट आ गया, एडजॉइंट ए आ गया, तो आपने ये इधर रख दिया फॉर्मूले में, आफ्टर कैलकुलेशन आपका फाइनल आंसर आ गया। अगर आपको चैनल पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो बने रहिए मेरे साथ, चैनल का नाम है Mohan sir lecture zero one. Thanks for watching my channel, thanks again friend.